जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो आप लोगों ने 11th annual examination 2022 के लिए हमने आपको इंग्लिश के original paper का सॉल्यूशन बताया था, जिसने, जिसमें आप लोगों ने हमें बहुत सारा प्यार दिया और आप लोगों ने कमेंट करके बताया कि एग्जाम में सभी क्वेश्चन मिल गए, ये original paper ही था और हम अच्छे तरीके से बनाए। और आप लोगों का डिमांड हुआ का हिंदी का भी बता दीजिए, कल मेरा एग्जाम है, किसी का दो दिन बाद एग्जाम है, तो हिंदी का भी सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का सॉल्यूशन बता दीजिए ताकि हम परीक्षा में अच्छे तरीके से लिख कर आए। तो फाइनली हम आपके लिए हिंदी के सभी प्रश्नों का सॉल्यूशन लेकर आ चुके हैं। बात यह है कि हमारे यहाँ के कॉलेजों में पहले इसका एग्जाम ले लिया गया था, तो हम आपके लिए क्वेश्चन उपलब्ध करा के सॉल्यूशन लेकर आ चुके हैं। और आपको ट्वेल्थ बोर्ड के लिए अच्छे से तैयारी करना है। अगर आप चाहते हैं कि ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम में अच्छे अंक लाए और अच्छे से आपका पढ़ाई हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम आपको साइंस के सभी सब्जेक्ट की तैयारी कराने का गारंटी लेते हैं और ऐसे ऐसे क्वेश्चन को डील कराएंगे जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा बोर्ड एग्जाम के लिए। तो आज की इस वीडियो में हिंदी का बताएंगे, आपको बोल दिए हैं। तो चलिए एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं और ये क्वेश्चन जो है ना आपके कल के बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा या जिस दिन भी एग्जाम है उस दिन आपको सेम टू सेम प्रश्न रहने वाला है, चाहे आप साइंस के हैं विद्यार्थी हो या कॉमर्स के या आर्ट्स के। तो चलिए एक एक क्वेश्चनों को देखते हैं और इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, विद्यापति कैसे कवि हैं या किस प्रकार के कवि हैं? तो विद्यापति श्रृंगारी कवि हैं। यह आपके अलेवंत द्विगंत भाग वन के काव्यखंड का पहला अध्याय पद जिसके कवि विद्यापति जी हैं और इसे श्रृंगारी कवि के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा क, श्रृंगारी कवि। विद्यापति कैसे कवि थे? तो श्रृंगारी कवि। आपको याद ही यहाँ पर हो जाएगा, कोई दिक्कत लेने की आवश्यकता नहीं है। तो ये हो जाएगा ए, श्रृंगारी कवि। फिर दूसरा क्वेश्चन है, विद्यापति ने मुख की तुलना किससे की है? तो विद्यापति में के पद में जो है ना मुख की तुलना चंद्रमा से किया गया है। तो इसका राइट ऑप्शन ख हो जाएगा चंद्रमा। फिर तीसरा प्रश्न है, कबीरदास किस शाखा के कवि हैं? तो निर्गुण शाखा के कवि हैं या निर्गुण भक्ति धारा के कवि हैं। देखिए इसमें जो है ना निर्गुण भक्ति धारा शब्द आया, थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं, एक्स्ट्रा नॉलेज तो हम आपको हमेशा ही देते हैं। निर्गुण भक्ति धारा का मतलब हो गया कि ये जो है ना मूर्ति पूजा और ढोंगी और में ये सब विश्वास नहीं रखते थे, ये ईश्वर में हृदय रूपी हृदय से ही प्राप्त कर सकते हैं, सच्चे मन से ही ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं, वो आप नहीं इसे मूर्ति पूजा से प्राप्त नहीं कर सकते हैं, उसका यह बहुत विरोध करते थे, इसीलिए उसे निर्गुण भक्ति धारा के कवि थे। कौन? तो कबीरदास जी। तो तीन का हो जाएगा ए या क, निर्गुण शाखा के कवि थे। फिर फोर नंबर का क्वेश्चन है कि मीरा किस प्रकार की कवित्री थी? मीरा जो है ना वह कवित्री थी, किस प्रकार के? तो कृष्ण भक्तिन कवि थी, अर्थात भक्तिन कवि क्यों थी? कवित्री था तो कृष्ण भक्ति कवि थी, क्योंकि कृष्ण के बारे में इन्होंने बहुत सारे ऐसे ऐसे रचनाओं लिखे थे और उसकी का अलेवंत में जो है ना मीरा के पद हैं जिसके कवि मीरा, मीराबाई जी हैं और यह कृष्ण भक्तिन थे, अर्थात कृष्ण के भक्त में यह भक्त में लीन थे, कृष्ण भक्त थे। फिर पांचवा प्रश्न है, मैथिली शरण गुप्त की रचना है, तो मैथिली शरण गुप्त की रचना झंकार है। झंकार, झंकार के कवि कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, सिक्स नंबर का प्रश्न है, बिहारी लाल का संबंध किस काल से है? तो इसका संबंध जो है ना रीति काल से था, तो गो हो जाएगा इसका राइट ऑप्शन। उसके बाद सात नंबर का क्वेश्चन है, पत्थर तोड़ती मजदूरनी को कवि ने कहाँ देखा था? तो पत्थर तोड़ते हुए मजदूरनी को कवि इलाहाबाद के पथ पर देखा था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा नरहरिदास किसके गुरु थे? तो तुलसीदास के गुरु थे। तुलसीदास ने ही रामचरितमानस की रचना भी किया था। तो तुलसीदास जी हैं के गुरु कौन थे? तो बाबा नरहरिदास। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, कविता की परख निबंध किस कोटि का है? तो यह विचारात्मक कोटि का निबंध है कविता की परख, जिसके लेखक जो है ना वह रामचंद्र शुक्ल जी हैं। उसके बाद दस नंबर का प्रश्न है, क्या तुम्हें चक्कर नहीं आते किस कवि कविता की पंक्ति है? तो यह पृथ्वी जो है ना उसके ही यह पंक्ति है, पृथ्वी कविता का ही यह पंक्ति है। फिर उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, पूस की रात कहानी के लेखक कौन है? तो प्रेमचंद्र जी हैं। उसके बाद बारह नंबर क्वेश्चन है, कविता की परख शीर्षक के पाठ के लेखक कौन है? तो ये भी प्रश्न पूछा गया कि रामचंद्र शुक्ल जी हैं। फिर तेरह नंबर का प्रश्न है कि बिहार प्रांत में उपभाषाएं बोली जाती है, कितने भाषा बोली जाती है? तो भोजपुरी भी बोला जाता है, मैथिली भी बोला जाता है, मगही बोला जाता है, अंगिका और ब्रजिका, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। फिर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, चौदह नंबर का क्वेश्चन है, नागार्जुन का जन्म कब हुआ था? तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। फिर नेक्स्ट प्रश्न है, नरेश सक्सेना पेशे से क्या थे? तो पेशे से यह लेखक थे। फिर सोलह नंबर का क्वेश्चन है, कौन सी कविता माता, मातृभूमि और मातृभाषा को समर्पित है? तो मातृभूमि हो जाएगा इसका, मातृभूमि कविता ही है, लास्ट कविता है यह। फिर सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, चलचित्र शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है? तो सत्यजीत राय, ये इंग्लिश में भी पढ़े होंगे आप, अलेवेंथ में ही है। फिर उसके बाद है अठारह नंबर क्वेश्चन, सिक्का बदल गया शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है? तो कृष्णा, यहाँ हो जाएगा कृष्णा सोबती। फिर चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर, और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको इस तरह के क्वेश्चन का सॉल्यूशन यूट्यूब पर कभी मिला है? मिलेगा भी नहीं, एक, एक ऑल टू ऑल क्वेश्चन का सॉल्यूशन कोई भी नहीं देगा यूट्यूब पर आपको। फिर देखिए उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, ये हम आपको घमंड नहीं कर रहे हैं, ये बता रहे हैं, मेहनत है आपके लिए, हम मेहनत कर रहे हैं। आप अगर कुछ भी पूछ सकते हैं क्वेश्चन, अगर आपका कोई भी सवाल है तो हम जवाब देने का सौ परसेंट प्रयास करेंगे। फिर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, मेरे वियतनाम यात्रा शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है? तो भोला पासवान शास्त्री जी मेरे वियतनाम यात्रा शीर्षक पाठ के रचयिता हैं, लेखक हैं। उसके बाद बीस नंबर क्वेश्चन है, आदिकाल को क्या कहा जाता है? तो वीर गाथा काल कहा जाता है। क्यों कहा जाता है वीर गाथा काल, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आप ले लीजिए। देखिए आदिकाल था ना, इसको आचार्य द्विवेदी जी ने ही वीर गाथा काल कहा था। फिर इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, यथा विधि में कौन सा समास है? यथा क्या है? अव्यय है, तो यह अव्यय अव्ययीभाव समास हो जाएंगे। फिर नेक्स्ट प्रश्न है बाईस नंबर का कि रामकृष्ण में कौन सा समास है? तो योजक चिन्ह भी लगा हुआ है और एक दूसरे की क्या है, विपरीत भी है, तो इसमें हो जाएगा द्वंद्व समास। उसके बाद है तेईस नंबर क्वेश्चन, मीराबाई की भाषा है, तो वर्ज मिश्रित राजस्थानी भाषा है। फिर चौबीस नंबर क्वेश्चन है, तुम मेरे ठाकुर मैं तेरी दासी में ठाकुर का क्या अर्थ है? तो भगवान ठाकुर हैं, अर्थात ठाकुर को भगवान का संज्ञा दिया गया है और दासी को दासी का ही संज्ञा दिया गया है। मीराबाई जो है इसमें बोलते हैं कि आप मेरे ठाकुर हैं, भगवान हैं और मैं आपका दासी हूँ। फिर पच्चीस नंबर का प्रश्न है कि रस शब्द का सामान्य प्रचलित अर्थ क्या है? तो रस का अर्थ होता है कि आपको आनंद देगा, स्वाद भी होता है और सुख और या मजा भी होता है, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। फिर नेक्स्ट प्रश्न है, रस हो गया। फिर छब्बीस का है, आंख के लिए उपमाएं दी जाती है, तो आंख के लिए मीन, खंजन, काल, उपयुक्त सभी तीनों उपमाएं दी जाती है, तो इसका राइट ऑप्शन डी। फिर सत्ताईस है, आंचलिक कहानी और आंचलिक उपन्यास के जनक माने जाते हैं, तो फणीश्वर नाथ रेणु जी। फिर है अट्ठाईस नंबर का क्वेश्चन, विशिष्ट व्यंग्यकार हैं, व्यंग्यकार कौन है? तो व्यंग करते हैं, तो वह हरि हरिशंकर परसाई का, परसाई जो है ना वह विशिष्ट व्यंग्यकार हैं। उसके बाद खिलौना में कौन सा प्रत्यय है? तो खिलौना प्रत्यय क्या होता है? तो वैसा शब्दांश होता है जो किसी शब्द के अंत में लगता है और उसके भाव एवं अर्थ को बदल देता है, उसी को खिल उसी को प्रत्यय कहते हैं। तो देखिए खिलौना अंत में औना लगा हुआ है, तो इसका हो जाएगा औना, इसका प्रत्यय। फिर है बसेरा में कौन सा प्रत्यय है? अंत में क्या लगा है? एरा, तो बसेरा। दूसरा देखिए दोनों का समान अर्थ भी निकलना चाहिए, उस तरह से तोड़ना होगा होगा आपको। फिर इकतीस का है, करमवीर में कौन सा उपसर्ग है? तो करम है, उपसर्ग हुआ होता है जो पहले लगता है, या शब्दांश होता है जो किसी शब्द के पहले लगकर उसके अर्थ और भाव को बदल देता है, वह उपसर्ग कहलाता है, तो कर्म हो जाएगा। उसके बाद बत्तीस है, उद्घाटन में कौन सा उपसर्ग है? तो उत है, उत हो जाएगा इसमें, क्योंकि जो है ना आप संधि विच्छेद भी पढ़े होंगे कि जो है ना दो दो कब बनता है, जब तो हलंत उसके आगे अ जुड़ जाता है तो दो बन जाता है, तो उत होगा। उसके बाद तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, विद्यापति किस काल के कवि हैं? तो आदि काल के कवि हैं।
फिर नेक्स्ट प्रश्न है चौंतीस नंबर का, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किस कवि को वाणी का डिक्टेटर कहा है? डिक्टेटर कहने का अर्थ है कि वाणी पर उसका जबरदस्त प्रयोग है, मतलब पकड़ है, तो उसका हो जाएगा कबीर दास। फिर है पैंतीस नंबर का प्रश्न का विपरार्थक शब्द है तो उत्तर, प्रश्न उत्तर। चतुराई में कौन सा समास है तो आई, प्रत्यय कौन सा है तो अंत में आई ही लगा है तो आई हो जाएगा। फिर है सैंतीस का सूरदास किस भाषा के कवि हैं तो ब्रज भाषा के कवि हैं। कौन से रचनाकार बिहार से संबंधित है तो रामधारी सिंह दिनकर। बेगूसराय जिला में इसका जन्म जो हुआ था ना वह बिहार में ही हुआ था, जो देश के लिए अपना सब कुछ त्याग कर दिए गए थे और अपने साहित्य रचना से देश को आज़ादी दिलाने के लिए बहुत ही अहम योगदान दिए थे। उसके बाद उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, खरी खोटी सुनाना मुहावरे का अर्थ क्या है? कहते नहीं खरी खोटी उसको सुना दिया, भला बुरा कह दिया, तो इसका हो जाएगा भला बुरा कहना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। अगर आप लोग अभी तक देख रहे हैं तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चालीस नंबर का क्वेश्चन है, हाथ मलते रह जाना मुहावरे का अर्थ है तो पछतावा होना। फिर इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि माधुर्य शब्द से विशेषण बनाए तो मधुरता। फिर बयालीस नंबर क्वेश्चन है, जूही की कली शीर्षक कविता के लेखक कौन है तो सूर्यकांत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। उसके बाद है राजमहल में कौन सा समास है तो तत्पुरुष समास है। चौवालीस का है विद्यार्थी का संधि विच्छेद क्या है तो विद्या जोड़ अर्थी, दोनों समान नहीं है, अलग अलग है तो विद्या जोड़ अर्थी हो जाएगा। जगदीश का संधि विच्छेद है तो जगदीश, दो आ गया तो इसमें तोम बदल जाता है तो जगत जोड़ ईश जगदीश। फिर छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि अमृत का पर्यायवाची शब्द होता है सुधा। आप थोड़ा स्पीड बना दिए हैं क्वेश्चन को, आपको हल करते चल रहे हैं। फिर है तोड़ती पत्थर कविता के लेखक कौन है तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। फिर है अड़तालीस का जगन्नाथ, जगन्नाथ शीर्षक कविता के कवि कौन है तो केदारनाथ सिंह। इसे आप कैसे याद रख सकते हैं तो इसमें भी नाथ है और इसमें भी नाथ है, तो इस तरह से याद रख सकते हैं जगन्नाथ केदारनाथ सिंह। ओके। फिर उनचास का है स्त्री शब्द का विशेषण होगा स्त्रीन। फिर है पचास नंबर क्वेश्चन की दूध का पर्यायवाची शब्द लिखे तो दूध मिश्रित पानी। इक्यावन का पेड़ का पर्यायवाची शब्द, ये सब बहुत आसान है तरु। फिर है गालिब शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है तो त्रिलोचन जी। फिर है तिरपन का मातृभूमि शीर्षक के क-, के रचयिता कौन है तो अरुण कमल जी। देखिए लेखक के बारे में हमेशा दस पंद्रह क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में रहेगा ही रहेगा। फिर है चौवन का मानव शब्द से विशेषण बनाए मानवता। कांति शब्द से विशेषण बनाए कांतिमान। छप्पन वास्त-, वास्तव शब्द से विशेषण, विशेषण बनाए वास्तविक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है गिरवी का समानार्थी शब्द अर्थात समान अर्थ कौन होगा? बंधक। कहते हैं ना गिरवी धर दिया हुआ हमारे लिए, सोना चांदी को जो गिरवी धर दिया जाता है, बंधक धर दिया जाता है, वही होगा बंधक। तो उनसठ का है अपने पैरों पर खड़ा होना, स्वावलंबी होना, अपने चा, अति चारों खाने चित होना, मतलब पूरी तरह से हार जाना। फिर है साठ का क्वेश्चन, चोली दामन का साथ होना, मुहावरे का अर्थ है तो घनिष्ठ संबंध होना। इस तरह से आपका साठों का साठों ऑब्जेक्टिव क्लियर हो चुका है। इसमें से मात्र आपको पचासी बनाना था, लेकिन हम आपको साठ में साठ बता चुके हैं। आपको मन में होगा कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी सोल्यूशन हो जाए, तो हम आपको यहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चन दिखा देते हैं। अगर आप कमेंट कीजिएगा तो उसका भी सोल्यूशन दे देंगे। उससे पहले एक वीडियो बन चुका है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप देख सकते हैं जाकर। तो यहाँ पर खंड ब है, इसमें आठ नंबर में एक प्रश्न पूछा गया है, देख लीजिए यहाँ पर आठ नंबर का आठ नंबर में पूछा गया है क्वेश्चन कि किसी एक पर निबंध लिखें, निबंध लिखने वाला। आप भारत में जनसंख्या विस्फोट पर लिख सकते हैं, आरक्षण एवं सामाजिक न्याय पर लिख सकते हैं, छात्र जीवन का आदर्श पर लिख सकते हैं। इसमें आप भारत में जनसंख्या विस्फोट पर आसानी से लिख सकते हैं। थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा तो लिख दीजिएगा आराम से, अगर बोलिएगा तो हम आपको इसका भी वीडियो बना कर दे देंगे। उसके बाद स्वप्रसंग व्याख्या करें, तो इसमें जो है ना तीन को दिया गया है, क में दो दिया गया है, आप इस दोनों में से किसी एक को बना सकते हैं, या ख में दिया गया है दो को जो किसमें जिस जिसमें किसी एक पर बना सकते हैं। तो हम आपको यहाँ पर थोड़ा सा बता ही देते हैं। इसमें आपको है ना ख का अथवा में वाला बना लेना, यह हौला ही है, ये कबीरदास का पद है। तो इसमें कहा है कि संतो देखत जग बौड़ाना, साँच कहंता मारन धा, धावे, झूठे जग पतियाना, नेमी देखा धर्मी देखा प्रात करे स्नाना। तो प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक गोधू थी द्विघंत भाग वन के काव्यखंड के दूसरा अध्याय पद से लिया गया है, जिसके कवि कबीरदास जी और इस पंक्ति के माध्यम से कवि इस संसार के बारे में बताते हैं कि यह संसार जो है ना बौरा गया है, पागल हो गया है, इधर उधर भटक रहा है। वो कहते हैं कि अगर हम उसके सामने सच बोलते हैं तो वो हमको मारने दौड़ता है, काटने दौड़ता है, अगर हम झूठ बोल दे तो वो जल्दी ही हम पर विश्वास कर लेता है। और कहता है नेमी देखा धर्मी देखा प्रात करे स्नाना, अर्थात ऐसे ऐसे हम नेमी धर्मी आदमी को देखे, बाखंडी को देखे, जो सुबह सुबह स्नान कर लेता है और भगवान का आराधना करता है कि हमें मुक्ति मिल जाए। तो इस तरह से इसका आप अर्थ लिख सकते हैं। ये सभी तो आपको हवा में मारना है गोली। उसके बाद है ना सब्जेक्टिव क्वेश्चन हमें है प्रश्न उत्तर, इसमें से पांच प्रश्नों का उत्तर देना। ये सभी देखिए इसमें बता देते हैं आपको, क बताए हैं आपको, ग भी बता चुके हैं और जाके ग भी बता चुके हैं और जाके पुष की रात, ये आपको कहानी लिख देना है। ये चार पांच क्वेश्चन हम आपको पहले से बता चुके हैं। देखिए हल्कू जबरा को गोद में लेकर क्यों सोता है? क्योंकि जो है ना पूस की रात में बहुत अधिक ठंड था, जिस कारण से उसे भी ठंड से वह कुकुर रहा था जबरा, तो उसको गोद में लेकर वह सो जाता है।
तो इस तरह से आंसर लिख देना है और बाकी बात क्वेश्चन आपको आगे मिल जाएगा। उसके बाद चार नंबर का क्वेश्चन देख सकते हैं, आपको परीक्षा की तैयारी के विषय पर जानकारी के लिए एक पत्र देना है, आपको पत्र लिखना है, या मोहल्ले के अपराध के लिए जो है ना थाना अध्यक्ष को एक पत्र लिखना है। उसके बाद जो है ना 150 से किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर इसमें दे देना है, देख लीजिए। उसके बाद संक्षेप करना है लास्ट क्वेश्चन में। तो इस तरह से आपका पूरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो चुका है। तो आप चाहते हैं कि आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ का भी क्वेश्चन original paper का सॉल्यूशन मिले तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वो भी वीडियो जल्द ही आने वाला है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।